दोस्तों, भगवान ने हुनर सबको दिया है, फर्क इतना है कंफर्ट जोन का त्याग करने वालों का छप जाता है, कंफर्ट पसंद लोगों का छिपा ही रहता है। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Singh rashi वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, पिछले समय से आप दंपत्या पर शनि की वक्र चाल और भाग्यवा पर गुरु चंडाल योग के कारणवश काफी चिंतित दिखाई दिए हैं। गुरु के शुभ गोचर के बावजूद भी भाग्य का वह सहयोग नहीं मिल पाया जो कि मिलना चाहिए था, लेकिन अब चिंता का कोई विषय नहीं है, निश्चिंत रहें। शनि की वक्र चाल और गुरु चंडाल योग से राहत मिल चुकी है। अब दिसंबर माह से उस राहत के शुभ परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। अन्य ग्रहों का राशि परिवर्तन भी सिंह वालों के लिए काफी सकारात्मक रहेगा। माह के अंतिम दिनों में राजसिक ग्रहों शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन कर सुख भाव में प्रवेश आपके न्यू ईयर के सेलिब्रेशन को दोगुना कर देगा। सुखों में वृद्धि होगी, भौतिक सुखों का विस्तार होगा, घर परिवार में सुख शांति और समृद्धि का वास होगा। जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा, परिस्थितियां अत्यधिक अनुकूल बनती जाएंगी। मैं बिना कोई आलतू फालतू बात किए बगैर सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करने में अधिक विश्वास करता हूँ। वीडियो में विस्तार से सभी ग्रहों की चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। शुरुआत करते हैं दिसंबर माह में सबसे पहले राशि परिवर्तन करने वाले ग्रह ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव से। आपकी राशि का स्वामी तब भी सूर्यदेव के पास है, इसलिए आपके स्वभाव में भी अधिकार पसंद सूर्य जैसे फल देखने को मिलते हैं। सोलह दिसंबर तक सूर्य आपकी राशि के चतुर्थ भाव मित्र राशि और मित्र ग्रह मंगल के साथ संचार करेंगे। सूर्य और मंगल की यह स्थिति घर परिवार और कार्य क्षेत्र में आपके रोब और रुतबे में वृद्धि कर प्रभाव में वृद्धि करेगी। आपकी आज्ञा का पालन होगा। सूर्य और मंगल दोनों स्वभाव से कठोर, क्रोधी और क्रूर ग्रह है, इसलिए मन स्थान पर दोनों का प्रभाव आपके स्वभाव में भी कठोरता और क्रूरता जैसा भाव पैदा करेगा। कठोर व्यवहार के कारणवश कभी कभार पारिवारिक सदस्यों या कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों के साथ मतभेद देखने को मिल सकते हैं। सूर्य और मंगल पर शनि की दृष्टि भी पड़ रही है। मंगल के साथ दृष्टि संबंध बना हुआ है, इसलिए वरिष्ठ अधिकारियों और उच्च अधिकारी वर्ग के साथ भी विवादों से बचें। दाम्पत्य जीवन में समझदारी से काम लें। अधिकार पसंद सूर्य और पराक्रमी मंगल की कर्म भाव पर भी दृष्टि पड़ेगी, जो कार्य क्षेत्र में जोश और ऊर्जा शक्ति प्रदान करेगी। जोश और उत्साह की अधिकता से अपने महत्वपूर्ण कार्य पूर्ण करते हुए दिखाई देंगे। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो 16 दिसंबर तक उस कार्य को करने से बचें। 16 दिसंबर के बाद का समय अधिक बेहतर रहेगा। 16 दिसंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में प्रवेश कर जाएगा। पंचम भाव पर सूर्य और बुध के युति योग से बुध आदित्य योग का निर्माण होगा। इस योग पर गुरु की दृष्टि सोने पर सुहागे जैसा कार्य करेगी। आपकी राशि पहले से ही गुरु के प्रभाव क्षेत्र में है। अब राशि के साथ साथ राशि स्वामी सूर्य भी गुरु की दृष्टि में आ जाएगा। दोनों पर गुरु का प्रभाव विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक बनाएगा। सकारात्मक सोच से स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। आप शारीरिक रूप से स्वस्थ के साथ साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, मजबूत और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। पंचम भाव बुद्धि स्थान पर बुध आदित्य योग और उस पर गुरु की दृष्टि विद्यार्थियों को सफलता प्रदान करेगी। विद्यार्थियों की बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में चमत्कारी बदलाव देखने को मिलेगा। इससे विद्यार्थी शिक्षा, अनुसंधान क्षेत्र और प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। विद्यार्थियों के साथ साथ व्यापारी दोस्तों के लिए भी सूर्य और बुध की यह स्थिति उत्तम है। आपकी राशि के लिए बुध धन और लाभ आपका स्वामी है। बुद्धि स्थान पर बुध का संचार बुद्धि, वाणी, निवेश और व्यापार के माध्यम से प्रचुर मात्रा में धन लाभ के संकेत दे रहा है। संतान के माध्यम से भी धन लाभ के योग बनेंगे। इस अवधि में संतान के नाम शुरू किया गया कार्य, व्यापार या निवेश लाभप्रद रहेगा। सरकारी कार्यों को करने के लिए 16 दिसंबर के बाद का समय अधिक उत्तम रहेगा। अब सूर्य शनि की दृष्टि में नहीं बल्कि गुरु की दृष्टि में रहेगा, जो सूर्य को बल प्रदान करेगी। सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी। बुद्धि बल में वृद्धि का कार्य, व्यापार और व्यवसाय में विस्तार करने के लिए भी लाभ मिलेगा। नई विचारधारा नई योजनाओं को जन्म देगी। वैसे भी गुरु चंडाल योग के बाद गुरु के भी बेहतर परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। गुरु का भाग्य भाव पर संचार भाग्य के बंद दरवाजे खोल देगा। सोया हुआ भाग्य जाग उठेगा। आपके अधिकांश कार्य भाग्य की प्रबलता से भी पूर्ण हो जाएंगे। गुरु की शुभता Singh rashi वाले हर किसी को प्रसन्नता प्रदान करेगी। इसलिए गुरु का जब मिल गया साथ, तब नहीं रहेगी डर, चिंता और गम की कोई बात। गुरुदेव के नाम पर एक लाइक तो बनता है। सूर्य के बाद शुक्र का राशि परिवर्तन है। 25 दिसंबर तक शुक्र तृतीय भाव अपने भाव पर संचार करेगा। पंचम भाव प्रेम प्यार भाव पर गुरु की दृष्टि के अलावा प्रेम, प्यार और रोमांस कारक शुक्र भी गुरु की दृष्टि में रहेगा। प्रेमियों के लिए यह अत्यधिक उत्तम स्थिति है। प्रेमियों के प्रेम संबंधों को मधुर, मजबूत और पक्के रूप से स्थापित करेगी। प्रेमियों को अपने प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने और समय व्यतीत करने के अवसर मिलेंगे। पंचम भाव और शुक्र दोनों पर गुरु की दृष्टि के प्रभाव से प्रेमी अपने प्रेमी जन के प्रति ईमानदार और निष्ठावान दिखाई देंगे। प्रेम संबंधों में ईमानदारी, पवित्रता और पारदर्शिता देखने को मिलेगी। अधिकतर समय प्रेमी जन के साथ सोशल मीडिया पर भी व्यतीत करेंगे। सिंगल दोस्तों के सोशल मीडिया पर नए प्रेम प्रसंगों की शुरुआत हो सकती है। शुक्र आपकी राशि के लिए कर्म भाव का स्वामी भी है, इसलिए शुक्र की मजबूत स्थिति करियर के दृष्टिकोण से भी उत्तम है। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी बौद्धिक क्षमता, ज्ञान और क्रिएटिविटी का बहुत लाभ मिलेगा। कार्य व्यवसाय के सिलसिले में यात्रा करने के मौके मिलेंगे। Singh rashi वाले वह दोस्त जो सोशल मीडिया से जुड़कर रोजगार करते हैं, शुक्र की शुभता उन्हें बहुत लाभ प्रदान करेगी। अपने क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। सोशल मीडिया पर नेम और फेम में वृद्धि होगी। शुक्र और गुरु का दृष्टि संबंध सफलता के प्रबल योग बना रहा है। लेखन से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों की लेखनी प्रभाव युक्त होगी। लोग लेखनी की प्रशंसा करेंगे। 25 दिसंबर को शुक्र भी राशि परिवर्तन कर चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा। हर प्रकार के सुखों के कारक शुक्र का सुख भाव पर संचार सुखों में वृद्धि करेगा। भौतिक सुखों का विस्तार होगा। शुक्र की यह स्थिति अत्यधिक उत्तम है। चतुर्थ भाव पर मंगल और शुक्र के प्रभाव से भूमि, भवन और वाहन से संबंधित सुखों में वृद्धि होगी। उत्तम वाहन सुख के योग बनेंगे। घर परिवार के सदस्यों के साथ पुराने गिले शिकवे हैं तो वह भी दूर होंगे। शुक्र के प्रभाव से संबंधों में स्नेह और मधुरता का भाव पैदा होगा। 28 दिसंबर को दो राशि परिवर्तन है। इस दिन पराक्रमी मंगल राशि परिवर्तन कर पंचम भाव में प्रवेश कर जाएगा तो बुद्धि कारक बुध राशि परिवर्तन कर वक्री अवस्था के कारणवश एक भाव पीछे चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब चतुर्थ भाव पर दो शुभ और मित्र ग्रहों का संचार अत्यधिक उत्तम रहेगा। सुख चैन में वृद्धि करेगा। मन उत्साहित एवं प्रफुल्लित रहेगा तथा मन में प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। दिसंबर माह की शुरुआत में सूर्य और मंगल का चतुर्थ भाव पर संचार घर में पंगे पैदा करने का कार्य कर रहा था, लेकिन अब दिसंबर माह के अंत में सुख भाव पर शुक्र और बुध का संचार घर परिवार में धन, सुख, शांति और समृद्धि लेकर आएगा। पारिवारिक सदस्यों के पिछले समय से चले आ रहे गिले शिकवे दूर होंगे, प्रसन्नता का माहौल बनेगा। खासकर माता जी के संबंध में यह अत्यधिक उत्तम स्थिति रहेगी। माता जी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर काफी सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा।
वर्ष के अंत में तीन शुभ ग्रहों में से गुरु का भाग्यभाव पर संचार तो शुक्र और बुध का सुख भाव पर संचार सिंह वालों को मौज करा देगा। भाग्य, धन, सुख, संपत्ति और स्वास्थ्य सब कुछ प्रदान करेगा। भाग्य भाव पर संचार कर रहा गुरु अकेला ही काफी है आपका बेड़ा पार लगाने के लिए। इसलिए जाते जाते कमेंट बॉक्स में गुरुदेव की जय जयकार करते जाएं। आगे की चर्चा हम जनवरी 2024 के राशिफल में करेंगे। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।